नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूट चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो तीन और चार अपरील तूला रासी के महारासी फल के बारे में बेटा तुम दर्द साकर बहुत जी लिए अब तुम्हारे अच्छे दिन आ गई हैं ज हम आप सभी को बता दें कि अगर व्यक्ति के जीवन काल में परिवर्तन होना होता है जब भगवान उनके जीवन काल में चमतकार करना सूरू करते हैं तो दोस्तों उनके लिए एक छोटा सा माचीस की तिल्ली भी बिसाल बन जाता है छोटा सा पथर भी उनके लिए पहाड बन जाता है जिहां दोस्तों और एसे ही कुछ मोखे आपको आने वाले तीन दिनों के अंदर आपके जीवन काल में मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके लिए बहुती बड़ा कृतिमान अस्थापित करेगा एक परकार से कहें कि आपका पूरा जीवन बदल जाएगा जिहा होने वाले हैं जी हां दोस्तों हम आप सभी को बता दे कि अब आपके जीवन काल में मालक्ष में बहुती अच्छे ग्रहों की इसती बनाने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों अब आपको लाप के नए नए मोके मिलेंगे और दोस्तों दिन के पहले ही दिन से आपके जीवन क प्रफ़ाल में वो शुब घटना होने वाले हैं जिने दोस्तों आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे और यह घटना सुनकर आपके होस उड़ जाएंगे जी हां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आज साम से ही आपके घर के माहूल में पारवारिक चीवर में आपके स स्वास्ति बिजनर्स पर में आपके परते एक छेत में बहुती बड़ा बिर्दी बहुती बड़ी खुस खबरी आपको मिलने वाले हैं और दोस्तों इनके साथ ही आप सभी को यह समय कुछ विश्यस बातों का ध्यान रखना बहुती जादा महत्तपुन होंगे क्योंकि दो दुख दर्द थे वो दुख दर्द आपको किस ने दिये थे आखिर आपकी कौन सी उनमें गलती है यह बात आप खुद ही जानते हैं और दोस्तों यह समय आपको कौन सी विश्यस बातों का भी ध्यान रखना होगा जो कि दोस्तों आपके आना वाले जीवन काल में आपके बारे में जानेंगे कि यह तीन दिनों के अंदर जो ग्रहों की बदलती चाल होगी आपके जीवन काल में कौन-कौन से बड़े परिवर्तन करेंगे कौन-कौन से विश्यस साफधानी आपको रखनी होगी कौन से कार आपके लिए भागे साले होगे और कीन छेत्रों में लाइक करके कमेंड बोक्स में सच्च मन से जै मालक्षमी लिखेंगे दोस्तों मालक्षमी जी की आस्म आसिरवाद आप सब्सक्राप्त होगा तो दोस्तों जरू लिखेगा और यह अप इस चैनल पर नए है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बिल आइकन को जाद रखेंगे तो दोस्तों आपको आने वाले जीवन में कोई भी कष्ट कोई भी परेशानी नहीं होंगे तो आजे दोस्तों बात करते हैं कि दोस्तों भगवान स्री कृष्ण जी की एक भक्त अपने जीवन काल में बहुत ही उदास हो चुके थे बहुत ही हतास हो चुके और अपने परभू से श्री किर्सन जी से यह बात कहते हैं कि है परभू सच कहूं तो तेरे शिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। तो दोस्तों यह बात उनके दिल से निकली और भगवान श्रीक्रिशन जी पर कटो कर उन्हें घ्यान देते हैं कि उदास नहो, मैं तेरे साथ हूँ, सामने नहीं, पर आस पास हूँ, पलकों को बंद कर और दिल से याद कर, मैं कोई और नहीं, तेरा विश्वास हूँ और भगवान स्रिक्र सिंजी ने उन्हें यह भी ग्यान दिया कि लोग क्या कहेंगे पहले दिन हसेंगे दूसरे दिन मजाग उड़ाएंगे और तीसरे दिन भोल जाएंगे इसलिए लोगों की परभाब मत करो करो वो जो उचित हो जो तुम चाहते हो जिसमें तुम खुज हो याद रखना जिन्दगी तुम्हारी है लोगों की नहीं जिहां दोस्तों यह बात सुनकर उसकी भक्त की सारी परिसानिया खत्म हो जाती है और मन उसका बहुती ज्यादा हलका हो जाता है तो दोस्तों अगर आपको भगवान स्रीक्रिश्न जी का यह ज्यान यह बात जीवन काल में आपके पारवारी जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या खुष खबरीयां करने वाली हैं। घर पर अधिक समय नहीं वेतित कर पाएंगे। परन्तु आपने बहुती महत्पून कार्यों को निप्टाने से परिशनता और सुकून रहेगा। यह समय निवेश करना भविश में लाबदायक सावित होगा। घर में किसी भी समंदी का आगवन भी होगा। दिन सुखद वेतित होगा, कुछ उल्जे हुए कारे वेश्थित होगे। परवासारी लोगों के साथ दोस्ताना समंद बनेंगे, कोई भी निने भावनाओं में आकर ना ले। प्रैक्टिकल होकर निने लेने से आपको निश्यती सफलता मिलेगी। अपने कारे सेली में परिवर्टान लाने से आप बहतरिन तरीके से अपने कारे को अंजाम दे पाएंगे। अगर आप प्रपटी की खरीद परोग समंदी कोई कार करने जा रहे हैं तो समय बहुत ही अनुकुल है। निश्यती की समंदियों के साथ चली गलत प्यमिया भी दूर होगी। विद्यारतियों को ध्यान अपनी पढ़ाई पर फोकस रहेगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ शाबधानिया भी देख कर चलनी होगी। दूसरों के मामले में हस्तचिप ना करें। साथी गलत संगती और गलत आदतों से दूरी बना कर रखें। आलस और सुस्ती की वज़े से कुछ महतकुन का रुख भी सकती है। गर के वारिश सदस्री की सलह और मारदर्शन पर अमल करना आपको कोई गलतीक होने से बचाएगा। आपके लिए बहुती अनुकुल शमी है इसका उचीत सद्वियुक करें। सोसल मेडिया के जरी आपको व्यवसा समंदी नई उपलवदिया हासिल हो सकती है। किसी भी तरह की कानन पचले में ना पसें। खास तरुपर ट्रफिक नीमों का जरूर पालन करें। किसी ने दिखी समंदी के विवाई समंद में शमस्या आने से मन कुछ परेशान रहेगा। वर्तलाप करतेश में साबधानी बरतें। दोस्तों कारे चेतर में पवलिंग, डेलिंग और मार्केटिंग समंदी कारें में भी बहुती ध्यान दें। या समय फायदेमन इसती बनी हुई है। दोस्तों वैपसा में पिछले कुछ समय से चल ही समस्याओं का शमधान मिलेगा। फिर आपने सीथ होकर अपने कारें पर ध्यान दे पाएंगे। पर तो किसी भी नए काम को शुरू करने से उससे पहले समंदित उचित जानकारी हासिल करना बहुत ही जरूरी है। नुक्री पेसलों को उपर कारभार की अधिकता रहेगी। दोस्तों वेबसाइट समंदिक कोई रुका हुआ कार इन तीन दिनों के शमय अवदी में शमपन होगा। दुर दराज के छेतरों में महतपून ओडर मिलने की शमभावना है। साथी साथ आपको अपनी महनत का उचित परनाम भी हासिल होंगे। दोस्तों आपके लव लाइप के बारे में बात करें तो पती पतनी आपसे समान जज़ उचित बना कर रखें। था एक दूसरी की भावनाओं को कदर करें। प्रेम समंद में मधुरता बनी रहेगी। साथी साथ बेहोतर समंदों का खुलाशा हो सकता है। इसलिए ऐसी गत्ति विदियों से दूर रहें। जिवन साथी दता घर परिवार के परती आपका सहयोग और समर्पन की भावना घर के माहोल को पहुती सुखनामा बना कर रखें। लब पार्टनर की भावनाव को ध्यान में रखें। वहीं आपके स्वास्ते के बारे में देखा जाए तो अपने खान पानू और दिन्चारिया के परती लब परवाही ना बढ़तें। थोड़ी सी साबदानी आपको स्वास्तर रखेगी। अब का स्वास्तर ठीक रहेगा पर तो ग्यास और सीर्दर्ज जिसी समस्या बहुत ही परेशान कर सकती है। वे विश्तित दिन्चारिया रखें। साथे साथ वियोगा और वेवाम पर ध्यान दें। वहीं दोस्तों आ मालक्षमी के मंदिर में जाकर कमल का फूल, गोड़ी, संख, यादी अरपिद करें। मन्यता है कि मालक्षमी को मा खाने खिर बता से यादी का भोग लगाने से मालक्षमी जल्द ही प्रशन होती है और भक्तों पर कृपा वरसाती है और पैसों की कमी कभी नहीं होगी। सु आगे साली अंक एक है दोस्तों मालक्षमी जी की आज सिर्वात आप सभी को प्राप्त हो सची दिलशे कमेंड बॉक्स में जाए मालक्षमी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवार